Hello friends, मैं हूं मनोज और आप देख रहे हैं Gamdar Edu. चलिए फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम सीखने वाले हैं cube root निकालना फ्रेंड्स, ठीक है, जिसको hindi में बोलते हैं घनमूल, और वो भी हम शॉर्ट ट्रिक से सीखने वाले हैं। देखिए मैं आपको मिनट से पहले अभी आंसर बता दूंगा। देखिए कैसे, यहाँ पे दो है तो आपको लिख लेना है, इसका आंसर जो हो जाएगा अट्ठाईस। यहाँ पे सात है तो इसका आंसर हो जाएगा तिरासी, ठीक है। यहाँ पे कितना है, अड़तालीस है यानी कि आठ है, तो इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा, बहत्तर, ठीक है। और यहाँ पे कितना है आप बताइए, देखिए सात सत्तानवे लिखा हुआ है, आप बताइए इसका आंसर क्या होगा। जिस तरह से मैं आपको जल्दी जल्दी cube root निकाल के यहाँ पे दिखा दिया, आप भी निकाल पाएंगे। जी हाँ, गारंटी से कहता हूँ आप भी निकाल पाएंगे, लेकिन उससे पहले क्या करना पड़ेगा, पूरी वीडियो को देखना पड़ेगा और कुछ रूल्स होते हैं उसको आपको फॉलो करना पड़ेगा, ठीक है। तो चलिए वो रूल्स क्या है आप देख पा रहे हैं, यहाँ पे लिखवा दे तो देखिए कि एक का cube root क्या होगा, एक होगा, दो का cube root क्या होगा, आठ हो जाएगा, तीन का cube root क्या होगा, तीन का cube root हो जाएगा सत्ताईस, ठीक है। और चार का cube root क्या होगा आपका हो जाएगा चौंसठ, ठीक है। पाँच का cube root क्या होगा एक सौ पच्चीस, छः का cube root क्या होगा आपका हो जाएगा दो सौ सोलह, ठीक है। सात का cube root क्या होगा यहाँ पे हो जाएगा तीन सौ तिरालीस, ठीक है। आठ का cube root क्या होगा पाँच सौ बारह, ठीक है। नौ का cube root क्या होगा आपका, नौ का cube root हो जाएगा सात सौ उनतीस, ठीक है। दस का cube root क्या होगा, दस का cube root होगा हज़ार। तो आप देख पा रहे हो ये cube Roots आपको याद कर लेना है, बहुत इजीली याद हो जाता है। चलिए आप ये जो आया कैसे इसको हम सीखेंगे। इसको सीखने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, बस आपको वीडियो को ध्यान से देखना है और वीडियो को बिना स्किप करे हुए देखना है, ठीक है। और ये लास्ट क्वेश्चन जरूर देख के जाना कि अगर इनके अंदर नहीं आ रहा तो कैसे हम करेंगे, ठीक है। चलिए क्वेश्चन को निकालते हैं। तो देखिए जैसे यहाँ पे देख पा रहे हो अंडर रूट जो है यानी कि cube निकालना है इक्कीस पचानवे दो, ठीक है, ये लिखा हुआ है। हम कैसे निकालेंगे, सबसे पहले नीचे के तीन डिजिट, देखिए तीन संख्या यानी कि एक दो तीन, तीन संख्या में क्या करना है, अंडरलाइन कर लेना। अभी मैं आपको बिल्कुल धीरे धीरे समझा रहा हूँ, ठीक है, जब आप समझ जाएंगे आप इजीली निकाल लेंगे, इसलिए वीडियो थोड़ी सी लंबी हो सकती है लेकिन ज़्यादा लंबी नहीं होगी, बट आप सीख जाएंगे। और जब आप सीख जाएंगे तो आप देखते ही आंसर बता देंगे। तो चलिए हमें क्या करना है, एक दो तीन, तीन संख्या में क्या करना है, नीचे अंडरलाइन कर लेना है, ठीक है। अब हमें तीन संख्या के अंदर देखना है इकाई का अंक, यानी कि जो लास्ट का जो संख्या है यानी कि दो लिखा हुआ है उसको देखना है और यहाँ पे मैच करना है कि दो कहाँ पे आ रहा है। यहाँ पे देखिए तो दो यहाँ पे देखिए कहीं दो है, यहाँ पे एक है, आठ है, सात है, चार है, पाँच है, छः है, तीन है, दो है, नौ है और जीरो जीरो है। तो दो यहाँ पे आ रहा है ना, और यहाँ पे भी दो है, ठीक है। तो जो इसका जो यानी कि बराबर के जो लेफ्ट साइड में है यानी कि आठ, इसको आपको यहाँ पे लिख लेना है। क्या करना है, लिख लेना है। आपने लिख लिया। अब आपको क्या करना है, इस तीन डिजिट को भूल जाना है। क्या करना है, तीन डिजिट को भूल जाना है, यानी कि यहाँ पे कितना है, 21 है, जो बच जाएगा लास्ट में, यानी कि लेफ्ट में जो बच जाएगा उसको आपको ध्यान से देखना है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, 21 है। अब हम 21 देखेंगे, यहाँ पे देखिए यहाँ पे क्या है, 8 और 27, इसके बीच में 21 आता है क्या है, जी हाँ आता है। क्या 27 और चौ-, 64 के बीच में 21 आता है, नहीं आता है। तो यानी कि हम कह सकते हैं कि 8 और 27 के बीच में 21 आता है, इसीलिए हम छोटा वाला यानी कि छोटा वाला 3 को नहीं लेंगे, 3 से छोटा वाला 2, 2 को हम लिख देंगे यहाँ पे लेफ्ट में, ठीक है। तो यही हमारा इसका क्या हो जाएगा, घनमूल हो जाएगा, यानी कि cube root हो जाएगा, यानी कि इसका cube root क्या हो जाएगा, 28 हो जाएगा, ठीक है। समझ गए cube root का मतलब क्या होता है उसको आप समझ लीजिए। देखिए मान लीजिए 28 है, 28 गुना में 28 और गुना में 28, यानी कि जब 28 को हम 3 बार गुना करेंगे और मल्टीप्लाई करके जो हमारा आंसर आएगा तो ये यही आएगा, ठीक है। उसी को बोलते हैं क्या, cube root बोलते हैं। समझ गए होंगे cube root क्या था। चलिए अब नेक्स्ट देखते हैं। अगर पहले से आपको समझ में नहीं आएगा तो नेक्स्ट में आपको समझ में आ जाएगा। कोशिश करिए आप लास्ट वाला निकालने की, ठीक है। आपके सामने फॉर्मूला है, अगर आपको समझ में आ गया होगा तो लास्ट वाला निकाल के आप कमेंट बॉक्स में लिखिए इसका आंसर क्या आएगा। अब हम क्या करेंगे, सेकंड को करते हैं हल। हमने जो बताया था अभी कि 3 संख्या को अंडरलाइन कर लेना है और इसका इकाई वाला यानी कि 7 वाला, 7 को देखना है, यानी कि जो आखिरी का जो संख्या है यानी कि 7, उसको देखना है। उसको कहाँ देखना है, यहाँ पर देखना है कि 7 कहाँ पर आ रहा है। देखिए यहाँ पर आ रहा है 7 और कहीं आ रहा है क्या, नहीं आ रहा है, ठीक है। तो इसके जो सामने वाला 3 है उसको आपको यहाँ पे लिख देना है, ठीक है। 3 आपने लिख दिया। अब आपको क्या करना है, इन 3 डिजिट को भूल जाना है, ठीक है। आप यहाँ पे बच गया 3 यानी कि 571। अब आपको देखना है 571 किसके बीच में आ रहा है। देखिए क्या 216 से लेकर 343 के बीच में आ रहा है, नहीं आ रहा है। देखिए 512 और 729 के बीच में 571 आता है कि नहीं आता है, यानी कि बीच में आता है कि नहीं आता वो देखना है। तो बीच में आता है 512 और 729 के बीच में 571 आता है, जी हाँ आता है, ठीक है। तो इसलिए हम इसको नहीं लेंगे, हम छोटा वाले को लेंगे, यानी कि ठीक है, यानी कि 8 का क्यूब होता है ना, तो हम छोटे वाले को लेंगे, यहाँ पे लिख देंगे 8। देख पा रहे हो ना, यानी कि जब आप समझ जाएंगे तो देखते ही आंसर निकाल देंगे और लिख देंगे यहाँ पे, ठीक है। तो आपको समझ में आ गया होगा, लिख दिया होगा ना आपने इस, इसका आंसर कमेंट बॉक्स में, जल्दी से बताइए। अब देखते हैं हम थर्ड, थर्ड क्वेश्चन बहुत ही ईजी है, आप इसको देख लीजिए एक बार, देखिए सारे क्वेश्चन, भूलना मत, ठीक है। देखोगे प्रैक्टिस हो जाएगी और आपको समझ में आ जाएगा। चलिए फिर हम इसका क्या करेंगे, इकाई का अंक देखेंगे। 3 संख्या 3 डिजिट्स, इकाई का अंक 8 है, हम यहाँ पे ढूंढेंगे 8 कहाँ पर, 8 देखिए यहाँ पे 8 है, ठीक है। तो इसके सामने जो 2 है ना उसको हम लिख देंगे 2, लिख दिया। अब देखिए अब आपको क्या करना है, इन तीनों को तो हम भूल जाएंगे। अब 373 देखना है, 373 किसके बीच में आता है, देखिए तो देखिए 343 और यहाँ पे 512, तो 343 और 512 के बीच में क्या आता है, 373 आता है। तो इसलिए हम क्या करेंगे, 7 लिख देंगे, यहाँ पे क्या लिख देंगे, 7। तो देखिए इसका जो cube root होगा वो क्या हो जाएगा, 72 हो जाएगा। अब इसका कैसे निकालेंगे, देखिए इसका क्या है, हमें तीन संख्या को हमें अंडरलाइन कर लेना, सात है, सात हमें देखना है यहाँ पे क्या, यहाँ पे है ना, यानी कि इसका मैच हो रहा है, यहाँ पे भी सात मैच हो रहा है, तो हम लिख देंगे यहाँ पे तीन, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे लिखा है भाई चौदह सौ बयालीस, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे चौदह सौ बयालीस तो आता ही नहीं है, हज़ार तक खत्म हो गया। तो यहाँ पे क्या करना है, ग्यारह का cube root आपको याद कर लेना। तो ग्यारह का cube root होता है तेरह सौ इकतीस, ठीक है। और बारह का cube root क्या होता है, बारह का cube root होता है आपका सत्रह सौ अट्ठाईस, ठीक है। तो देखिए अब यहाँ पे चौदह सौ बयालीस है, तो चौदह सौ बयालीस किसके बीच में आता है, तेरह सौ इकतीस और सत्रह सौ इसके बीच में आता है कि नहीं आता है। देखिए आ रहा है साहब तेरह सौ इकतीस और सत्रह सौ अट्ठाईस के बीच में क्या आता है, चौदह सौ बयालीस। तो इसलिए हम छोटे वालों को लिख देंगे, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा ग्यारह। तो आप देख पा रहे हैं जो इसका जो cube root होगा वो क्या हो जाएगा एक सौ तेरह। समझ गए ना फ्रेंड्स। अगर वीडियो में आप समझ पा रहे हैं तो वीडियो में एक लाइक कर दीजिएगा, और अगर आप चैनल पर नए व्यूअर्स हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। और अगर चाहते कि आपके फ्रेंड भी इस तरह से अगर सीख जाए आसानी से trick, तो प्लीज़ उनको वीडियो शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।